नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पीटीआई अध्यापकों से संबंधित अपडेट। पक्की नौकरी छीन ली, कच्ची से भी मुकर गई सरकार, ये कहना है उन उन्नीस सौ तिरासी बर्खास्त पीटीआई अध्यापकों का, जिन्हें थी उम्मीद उस ट्रिपल एस ए पद पर नियुक्ति की शिक्षा विभाग में समायोजन के लिए। तो साथियों, लेकिन अब वो भी तस्वीर पड़ गई धुंधली, नहीं हो पाएगी अभी जल्द इन पदों पर नियुक्ति। तो साथियों, सेवा बहाली की मांग को लेकर पीटीआई का आंदोलन रहा जारी। तो क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन वाली घंटी को दबा देना। तो साथियों, बिना देर लगाए आज की इस अपडेट को लेते हैं अभी। तो आइए करते हैं शुरू आज की अपडेट दैनिक ट्रिब्यून अखबार की तरफ से फतेहाबाद जिले से। तो साथियों, शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति फतेहाबाद इकाई के अपनी सेवा बहाली की मांग को लेकर चला आ रहा आंदोलन दो सौ सत्तरवें दिन भी जारी रहा। आज के कार्मिक अनशन में सरोज रानी की अध्यक्षता में चंचल रानी, नीलम रानी, सुदेश रानी, अनीता रानी, हरमीत सिंह व रजवंत सिंह रतिया व जाखड़ के शिक्षक बैठे। राज्य कमेटी सदस्य रजवंत सिंह ने बताया कि हरियाणा की गठबंधन सरकार ने तानाशाही तरीके से पहले तो सुप्रीम कोर्ट का बहाना बनाकर उनकी 10 वर्षों की पक्की नौकरी छीन ली और साथियों यहां तक कि विधवा बहनों को मिलने वाली विधवा पेंशन भी बंद कर दी। उसके बाद लंबे आंदोलन के दबाव में आकर चौबीस हजार रुपये मासिक वेतन के साथ स्कूल खेल सहायक के पद यानी ट्रिपल एस ए के पद पर नियुक्ति का एक आश्वासन दिया और भरोसा दिया। मुख्यमंत्री हरियाणा सरकार ने कहा कि मैं किसी पीटीआई का चूल्हा नहीं बुझने दूंगा। इसके बाद सभी प्रभावित पीटीआई से नवंबर महीने में स्टेशन भरवा लिए गए, लेकिन बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि नवंबर से अब तक उनकी ज्वाइनिंग तो दूर की बात, किसी भी किसी ने भी उनकी सुध तक नहीं ली। उन्होंने गठबंधन की सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि जब तक उनकी ज्वाइनिंग नहीं होती तब तक आंदोलन इसी प्रकार जारी रहेगा। तो साथियों, ये फतेहाबाद जिले से दैनिक ट्रिब्यून अखबार के अनुसार की खबर है। तो उन्होंने ये भी कहा कि पक्की नौकरी तो छीन ली, कच्ची से भी मुकर गई सरकार। तो साथियों, पीटीआई अध्यापकों ने सरकार को ताने देते हुए कहा कि उनकी पक्की नौकरी तो उन्होंने पहले ही छीन ली थी, लेकिन जो कच्ची नौकरी चौबीस हजार रुपये की पगार की नौकरी का जो आश्वासन दिया था, अब उस पर भी सरकार की तरफ से अच्छे से कार्रवाई न करने के कारण उस पर भी उन्होंने अभी ताला लगाने का काम किया है। तो साथियों, उन्होंने सरकार को चेताया कि सरकार ने यदि नहीं मानी और सरकार ने उनकी सुध नहीं ली तो इस संघर्ष को वो और अधिक लंबा करेंगे और तेज करेंगे और आंदोलन इसी प्रकार जारी रहेगा। तो साथियों, ये थी आज की पीटीआई शिक्षकों से संबंधित अपडेट। इसी प्रकार की शिक्षा जगत से जुड़ी हर अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन वाली घंटी को भी दबाएं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको चैनल द्वारा प्रोवाइड की जा रही जानकारी कैसी लगी। तो साथियों, जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।